Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita Ki Bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए सिंगल कलर में Sweater का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो ये Sweater का डिज़ाइन आप लोग जेंट्स के लिए, लेडीज़ के लिए बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डिज़ाइन की पहली सिलाई हमारी सीधी साइड से बनेगी और ये हमारा डिज़ाइन बनेगा छः फंदों के मल्टीपल में। आपने छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे लगाने हैं। उसके अलावा आपने चार फंदा एक्स्ट्रा ज़रूर लगाना है। तो डिज़ाइन की हमारी पहली सिलाई है सीधी साइड से। तो ये देखिए, पहला फंदा एस स्टिच हमने उतारा, ठीक है। धागा अपनी तरफ, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन और एक चार, चार फंदा सीधा। जैसे एक एस स्टिच को छोड़कर दो फंदा उल्टा, चार फंदा सीधा। यही छह फंदे हमें सीधी साइड से रिपीट करनी है। तो जैसा मर्जी आपने बॉर्डर बनाया हो, बॉर्डर बनाने के बाद सीधी साइड से आपने इस तरह से डिज़ाइन शुरू करना है। ये देखिए, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, लास्ट में धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, एक एस स्टिच सीधा। तो हर बार जैसे हम शुरू में बनाते हैं सेम हमारा वैसे ही लास्ट में बनता है, ठीक है। जैसे एक एस स्टिच सीधा था फिर दो उल्टा, तो ये देखिए जैसे एक एस स्टिच सीधा है, दो फंदा उल्टा है। तो ये पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से। अब यहाँ पर सेकंड सिलाई, दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ से, पहला फंदा उतारा, धागा पीछे। जो दो हमारे उल्टे फंदे हैं, ये देखिए जो दो उल्टे फंदे हैं वो हमने सीधे बनाने हैं। दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। जो हमारे चार डिजाइन के फंदे हैं उल्टे तरफ से उल्टे, सीधे तरफ से सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए सीधे तरफ से सीधे और उल्टे तरफ से उल्टे, और जो सीधे तरफ से दो फंदे उल्टे बने हैं उल्टे तरफ से दो फंदे सीधे, ठीक है। दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, एक, दो, तीन, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा।
इस तरह से कंप्लीट करेंगे दूसरी सिलाई उल्टे तरफ़ से। दो, तीन, चार फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, एक, दो, तीन, चार फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट में देखिए फिर वैसे ही सेम दो फंदा सीधा, फिर एक स्टिच उल्टा। तो ये हमारी हो गई रॉन्ग साइड से दूसरी सिलाई कंप्लीट। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई में ध्यान दीजिए, तीसरी सिलाई हमारी सीधी साइड से पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ़, शुरू के दो फंदे उल्टे, ठीक है, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब ये जो हमारे डिज़ाइन के चार फंदे हैं इसको ध्यान में लेकर चलना है। दो फंदे हमने इधर ट्विस्ट करने हैं, दो फंदे इधर ट्विस्ट करने हैं। तो ये बीच वाले जो फंदे हैं, इधर वाला इधर जाएगा और इधर वाला इधर आएगा, ठीक है। तो इसलिए इसको हम इस तरह से उतारेंगे, फिर पीछे वाले को सामने वाले को पीछे लेकर आएँगे, पीछे वाले को सामने, इस तरह से। दो फंदे इधर ट्विस्ट करें और दो फंदे इधर ट्विस्ट करेंगे, ऊपर से इस तरह से पीछे लेकर आना है। ये देखिए, ठीक है, ये इस तरह से फंदे ट्विस्ट करने हैं। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो जो फंदा हमारा उल्टा है ये हमारे गैप के फंदे हैं, बाकी जो डिज़ाइन के फंदे हैं ये हमारे चार फंदे हैं। तो तीसरी सिलाई सीधी साइड से हमने फंदे ट्विस्ट कर रहे हैं, ठीक है। दो फंदा यहाँ ट्विस्ट करना है, दो फंदा यहाँ ट्विस्ट करना है। तो आप बिना ये उतारे फंदे ट्विस्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से भी आप ट्विस्ट कर सकते हैं फंदे। ये दो फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए। अब इधर से करेंगे, पहले पीछे वाला फिर सामने वाला। ये हमारे यहाँ पर फंदे ट्विस्ट हो गए। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। ये देखिए चार फंदे ऊपर से पहले बीच वाले को लाएंगे, फिर सामने वाले को बनाएंगे। दो फंदे ये ट्विस्ट हो गए। अब दो फंदे इधर ट्विस्ट करेंगे, पहले नीचे से पीछे का फंदा बनाएंगे, फिर ऊपर का फंदा, फिर दोनों को एक साथ छोड़ेंगे इस तरह से, ठीक है। आप बिना उतारे फंदे ट्विस्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से पहले थोड़ा ढीला करें, पहले पीछे वाले को बनाएं, फिर इसी में रखकर सामने वाले को बनाएंगे, फिर दोनों को एक साथ छोड़ देंगे इस तरह से। ये दो फंदे ट्विस्ट हो गए। अब इधर के फंदे ट्विस्ट करने हैं, पहले नीचे से लेंगे इस तरह से, फिर ऊपर से। तो ये हमारे फंदे हो गए ट्विस्ट। तीसरी सिलाई सीधी साइड से, ये देखिए धागा पीछे लास्ट में स्टिच सीधा। तो ये हो गई हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट। डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से, पहला फंदा उतारा, दो फंदा ये आपका हर बार सीधा ही बनेगा उल्टे तरफ से, ठीक है। बाकी जो हमने ट्विस्ट करे थे चार फंदे डिज़ाइन के, वो हमारे उल्टे बनेंगे। दो, तीन और एक चार, दो फंदा सीधा, चार फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार फंदा उल्टा। यानी कि जो डिज़ाइन के फंदे हैं, सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का डिज़ाइन है। यही चार सिलाई आपको बार बार रिपीट करनी है और हमारा डिज़ाइन पैटर्न बनते हुए आएगा। चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, एक, दो, डिज़ाइन के चार फंदे उल्टे बनाना है और दो फंदा सीधा बनाना है। तो इस तरह से डिज़ाइन की आप चौथी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट करेंगे। ये हमारे डिज़ाइन की चौथी सिलाई हो गई कंप्लीट। अब यही चार सिलाई हम दोबारा से रिपीट करेंगे। फिर से मैं बताती हूँ, डिज़ाइन की पहली सिलाई हमारे सीधी साइड से, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर से डिज़ाइन की पहली सिलाई मैं आपको रिपीट करा रही हूँ। एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, ठीक है, धागा अपनी तरफ, वही सेम छः फंदे रिपीट करनी है। दो फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार फंदा सीधा, लास्ट में दो फंदा उल्टा, एक स्टिच सीधा।
ये हो गई हमारे डिज़ाइन की फिर से पहली सिलाई कंप्लीट। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से पहला फंदा उतारा। अब ये देखिए उसके बाद आपके ये दो फंदे सीधे बिल्कुल इजीली पता चलेंगे। तो ये दो फंदों को आपने सीधा ही बनाना है। दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ से, चार फंदा, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा। जो डिज़ाइन के चार फंदे हैं उल्टा बनाना है, दो फंदा सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा। तो ये उल्टे तरफ से हमारी दूसरी सिलाई हो गई कंप्लीट। तो चलते हैं तीसरी सिलाई सीधे साइड से। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब यही चार फंदों को सेम वैसे ही ट्विस्ट करना है, दो फंदे इधर ट्विस्ट करने, दो फंदे उधर ट्विस्ट करने। तो बिना उतारे फंदे ट्विस्ट करने हैं, ठीक है। पहले ये दो फंदे, फिर ये दो फंदे। तो यानी कि ये जो बीच के जो दो फंदे हैं ऊपर से इधर लाना है इस वाले को और इस वाले को इधर ले जाना है। तो ये देखिए बिना उतारे इस तरह से आप फंदे ट्विस्ट करें इस तरह से। फिर सामने वाले को बनाएंगे, फिर दोनों को एक साथ छोड़ देंगे इस तरह से, ठीक है। फिर नीचे वाले को बनाएंगे, फिर ऊपर वाले को बनाएंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, पहले इधर का फंदा बनाएंगे, फिर सामने वाला। अब पहले नीचे से बनाएंगे, फिर सामने वाला, इस तरह से, ठीक है। बिना उतारे भी आप इस तरह से फंदे ट्विस्ट कर सकते हैं। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से ट्विस्ट करेंगे फंदों को इस तरह से ढीला करते हुए। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, इस तरह से। बिल्कुल इजी तरीका है ट्विस्ट करने का। तो ये इस तरह से भी आप ज़रूर ट्राई करें, या फिर आपको जैसे ये कठिन लगे तो आप उतार कर भी फंदे ट्विस्ट कर सकते हैं। ये देखिए ये हमारी तीसरी सिलाई।
लास्ट में दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो ये तीसरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से, पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा। यही चार सिलाइयाँ आपको बार बार रिपीट करनी है। ये देखिए फिर से चार फंदा हमारा उल्टा। डिज़ाइन के जो चार फंदे हैं उल्टे तरफ़ से हर बार उल्टे ही बनेंगे, सीधे तरफ़ से सीधे ही बनेंगे। बाकी जो बीच में गैप के फंदे हैं वो दो फंदे उल्टे तरफ़ से सीधे बनेंगे और सीधे तरफ़ से उल्टे बनेंगे। तीसरी सिलाई में आपका फंदे ट्विस्ट होना है, बाकी बिल्कुल सिंपल बुनाई है। तो इस तरह से आप ये डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें। तो यही चार सिलाइयाँ आपको रिपीट करते हुए जाना है और आपका डिज़ाइन पैटर्न बनते हुए आएगा। ये देखिए, ये हमारी चौथी सिलाई हो गई कंप्लीट। लास्ट में एस स्टिच उल्टा। ये देखिए, ये हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरह से बनकर आएगा। ये देखिए, सेम वही हमारा डिज़ाइन पैटर्न बनकर आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि डिज़ाइन की आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाए। तो ठीक है दोस्तों, बाय, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।